नमस्कार, dechu channel पर आपका स्वागत है। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में। अगले 24 घंटों से लगातार एक सप्ताह के दौरान कैसा रहेगा मौसम। आज है 24 अप्रैल 2023। राजस्थान में बैक टू बैक तीन पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने से कई जिलों पर मेघ गर्जने के साथ हल्की से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। पहला पश्चिमी विक्षोभ 27 अप्रैल को सक्रिय होगा, दूसरा 30 अप्रैल को और तीसरा 1 मई के आसपास में पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने की संभावना है, जिसके प्रभाव से लगभग संपूर्ण जिलों पर मेघ करने के साथ कहीं कहीं खंड बारिश होने की संभावना है। हालांकि 1 मई से लगाकर 5 मई के बीच में जोधपुर संभाग, बीकानेर, उदयपुर, कोटा, भरतपुर और जयपुर संभाग के जिलों पर भी कहीं कहीं खंड तेज बारिश होने की संभावना बन रही है। यहाँ पर जोधपुर संभाग की बात करें, जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, पाली, जालोर, सिरोही के क्षेत्र तो अगले 24 घंटों के दौरान 100% मौसम शुष्क बना रहेगा, किसी भी प्रकार की बारिश की संभावना नहीं है। अधिकतम तापमान 35 से लगाकर 38 डिग्री के आसपास रहेगा और न्यूनतम तापमान 25 डिग्री से लगाकर 28 डिग्री के आसपास रहेगा। यहाँ पर 25 अप्रैल का भी मौसम ज़्यादातर क्षेत्रों में मौसम शुष्क रहेगा। हालांकि 26 अप्रैल को यहाँ पर कुछ सिरोही के क्षेत्र हैं, कुछ पाली के भाग हैं, यहाँ पर कहीं कहीं छुटपुट जगहों पर कहीं कहीं बूंदाबांदी होने की संभावना है। लेकिन 27 अप्रैल को यहाँ पर मौसम में काफ़ी बदलाव देखने को मिलेगा। 27-28 अप्रैल को यहाँ देखा जाए छुटपुट जगहों पर बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी जोधपुर संभाग के भागों पर भी। लेकिन 29 और 30 अप्रैल से बारिश में बढ़ोतरी होने की संभावना है। 29 और 30 अप्रैल को जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, पाली, जालोर, सिरोही के क्षेत्रों पर इन ज़्यादातर भागों में खंड बारिश होगी, लेकिन हर जिले में कहीं न कहीं छुटपुट जगहों पर बारिश का दौर देखने को मिलेगा। सबसे ज़्यादा 30 अप्रैल है, 1 मई है, 2, 3 और 4 मई को देखा जाए जोधपुर संभाग के संपूर्ण भागों पर मेघ करने के साथ हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है। कोटा उदयपुर संभाग के जिलों की बात करें, यहाँ पर बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, भीलवाड़ा, कोटा, बूंदी, बारां, जालौर के इलाकों की बात करें, आज कोटा संभाग के जिलों को छोड़कर उदयपुर संभाग के ज़्यादातर भागों में लगभग 100% मौसम शुष्क रहेगा। लेकिन कोटा संभाग के जिलों पर मात्र कहीं कहीं बूंदाबांदी होने की संभावना है। जो मध्य प्रदेश के सटे हुए भाग है, यहाँ पर देखा जाए तो मात्र कहीं कहीं बूंदाबांदी होने की संभावना 26 अप्रैल को, लेकिन 25 अप्रैल का मौसम ज़्यादातर क्षेत्रों में मौसम शुष्क बना रहेगा। 26 अप्रैल से फिर से मौसम में बदलाव आने की संभावना है। 26 अप्रैल को कोटा उदयपुर संभाग के छुटपुट जगहों पर कहीं कहीं मेघ करने के साथ हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश होगी। लेकिन 27 अप्रैल से यहाँ पर बारिश में बढ़ोतरी होगी, खंड बारिश होगी ज़्यादातर भागों में 27 अप्रैल को। 28 अप्रैल को भी कहीं कहीं छुटपुट जगहों पर बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी। लेकिन 29 अप्रैल से यहाँ पर काफ़ी जगहों पर बारिश में बढ़ोतरी होने की संभावना है। जो बांसवाड़ा के क्षेत्र हैं, डूंगरपुर, उदयपुर, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, भीलवाड़ा, कोटा, बूंदी, बारां, जालौर के इलाके हैं, यहाँ पर 29 और 30 अप्रैल को कई इलाकों पर कई हल्की कई मध्यम से लगाकर खंड तेज बारिश होने की संभावना है। खासकर 27 अप्रैल से लगाकर 5 मई के बीच में लगातार बारिश का दौर कोटा उदयपुर संभाग के जिलों पर जारी रहने की संभावना है।
अजमेर, जयपुर और भरतपुर संभाग के जिलों की बात करें, यहाँ पर भी अगले 24 घंटों के दौरान ज़्यादातर क्षेत्रों में 100 परसेंट मौसम शुष्क रहेगा। हालांकि क्षेत्रीय कपासी बादलों की आवाजाही है जो कि आज चौबीस अप्रैल को भी देखी जाएगी और 25 अप्रैल को भी हल्के बादल बने रहेंगे, 26 अप्रैल को भी बादल बने रहेंगे, लेकिन 27 अप्रैल के दोपहर के बाद में यहाँ पर छुटपुट जगहों पर कहीं कहीं हल्की बूंदाबांदी होने की संभावना है। जो नागौर के कुछ भाग हैं, कुछ नागौर, अजमेर और अजमेर से लगाकर टोंक है, सवाईमाधोपुर, करौली, धौलपुर, भरतपुर के आसपास क्षेत्र हैं, सवाईमाधोपुर के क्षेत्र हैं, करौली के क्षेत्र हैं। यहाँ पर देखा जाए सत्ताईस अप्रैल को मात्र कहीं कहीं बूंदाबांदी होने की संभावना है, लेकिन 28 अप्रैल से यहाँ पर बारिश में कुछ बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। 28 अप्रैल को केवल खंड बारिश होने की संभावना है, लेकिन 29 और 30 अप्रैल को देखा जाए तो यहाँ पर कई इलाकों पर कई हल्की कई मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है जयपुर, भरतपुर और अजमेर संभाग के लगभग संपूर्ण जिलों पर। लेकिन मई के पहले सप्ताह पर यहाँ पर बारिश में काफ़ी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। कई हल्की कई मध्यम से लगाकर तेज खंड बारिश होने की संभावना है। एक मई से लगाकर पाँच मई के बीच में यहाँ पर कुछ जगहों पर कहीं कहीं तेज बारिश और ओलावृष्टि भी होने की संभावना है। बीकानेर संभाग की बात करें, बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़, नागौर के पश्चिमी भाग हैं, चूरू के पश्चिमी भाग हैं। यहाँ पर देखा जाए अगले चौबीस घंटों के दौरान ज़्यादातर क्षेत्रों में सौ परसेंट मौसम शुष्क बना रहेगा, किसी भी प्रकार की बारिश की संभावना नहीं है। वह ज़्यादातर क्षेत्रों में उत्तर उत्तर पूर्वी रहेगी। अधिकतम तापमान पैंतीस से लगाकर अड़तीस डिग्री के आसपास रहेगा। लेकिन आज चौबीस अप्रैल है, चौबीस, पच्चीस और छब्बीस अप्रैल का मौसम बीकानेर संभाग के ज़्यादातर भागों में सौ परसेंट मौसम शुष्क रहेगा। लेकिन सत्ताईस अप्रैल से मौसम में बदलाव आएगा। सत्ताईस और अट्ठाईस अप्रैल को यहाँ पर छुटपुट जगहों पर कहीं कहीं खंड बौछारें गिरने की संभावना है। लेकिन उनतीस अप्रैल से लगाकर पाँच मई के बीच में लगभग बीकानेर के संपूर्ण भागों पर कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। जो बीकानेर के क्षेत्र हैं, गंगानगर हैं, चूरू है और बीकानेर से लगाकर हनुमानगढ़ के इलाके हैं, नागौर के पश्चिमी भाग है, नागौर के क्षेत्र है। यहाँ पर देखा जाए तो उनतीस अप्रैल से लगाकर पाँच मई के बीच में हर दिन बारिश का दौर देखने को मिलेगा। जो उनतीस अप्रैल है, तीस अप्रैल है, एक, दो, तीन और चार और पाँच मई के दायरे में यहाँ पर लगातार हर दिन बारिश का दौर देखने को मिलेगा। पश्चिमी भाग है जो जोधपुर संभाग के पश्चिमी जिले हैं, जैसलमेर के क्षेत्र हैं, जोधपुर के क्षेत्र हैं, कुछ पाली के भाग हैं। यहाँ पर भी देखा जाए तो उनतीस अप्रैल से लगाकर पाँच मई के बीच में हर दिन खंड बारिश का दौर देखने को मिलेगा। तो आप channel पर पहली बार आए, channel को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें। जय हिंद, जय राजस्थान।